Manish Kashyap को तो मैं पत्रकार मानता ही नहीं हूँ। ये तो एक सड़क छाप गुंडा है और कुछ नहीं है।
Manish Kashyap गुंडा है।
मुख्यमंत्री क्या ये तो मतलब चनपटिया में विधायक नहीं बन सका तो मुख्यमंत्री क्या बनेगा? कश्यप ने जो वो जो शूट किया था वीडियो अपने यूट्यूब के लिए, वो जक्कनपुर के किसी मकान में शूट किया गया था।
यानी कि स्क्रिप्टेड था।
स्क्रिप्टेड था, फर्जीवाड़ा था, है ना, झूठा वीडियो था। और जो उसमें मजदूर भी बताए गए थे कि तमिलनाडु के मजदूर हैं, वो मजदूर भी मजदूर थे ही नहीं।
से निकलने के बाद डायरेक्ट गया के जो दशरथ मांझी माउंटेन the man है उनके घर जाते हैं और उनके बने मूर्ति को वो श्रद्धांजलि देते हैं, यानी कि है तो फूल का माला पहनाते हैं। अपने माँ से मिलने के बजाय वो दशरथ मांझी के घर पे जाते हैं, या इसका क्या कुछ राज है? क्या Manish Kashyap सच में गुनाहगार थे कि उनको फंसाया गया है? जाने से पहले एक बात बोले थे कि अगर हम जेल गए, जेल से आए तो 180 दिन में सरकार गिरा देंगे। क्या सच में एक यूट्यूबर, सच में एक पत्रकार सरकार गिरा सकता है किसी मुख्यमंत्री का?
मुस्लिम विरोधी सोच है, वो भाजपा और आरएसएस जैसे संगठनों को सूट करती है।
तो Manish Kashyap क्या चाह के भी मानहानि का केस कर सकते हैं? नहीं? जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि कल Manish Kashyap पटना के बेऊर जेल से रिहा हो गए हैं। इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए पूर्व IPS अमिताभ दास सर हैं। क्या इन्होंने कभी देखा था कि किसी पत्रकार का या किसी यूट्यूबर के जेल के निकलने के बाद इतना भीड़ लगा होगा? सबसे पहले True Bihar में आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
जी धन्यवाद आपका, धन्यवाद।
Manish Kashyap बेऊर जेल में और मदुरई जेल में नौ महीना रहने के बाद वो निकले हैं। क्या कभी आपने सर देखा था कि किसी मुख्यमंत्री, किसी उप मुख्यमंत्री या किसी नेता विधायक की रैली में इतना भीड़ लगा होगा?
देखिए, सबसे पहले दर्शकों को मैं बता दूं कि Manish Kashyap जो है वो भाजपा का मोहरा है, भाजपा का प्यादा है और भाजपा इसको बिहार में एक युवा चेहरा के रूप में आगे बढ़ा बढ़ाना चाह रही है। इसलिए जो भी भीड़ जुटी थी कल बेऊर जेल के बाहर, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उसमें निन्यानवे फीसदी लोग जो थे वो भाजपा के कार्यकर्ता थे, भाजपा समर्थक थे। देखिए, Manish Kashyap को तो मैं पत्रकार मानता ही नहीं हूँ, ये तो एक सड़क छाप गुंडा है और कुछ नहीं है।
Manish Kashyap गुंडा है,
सड़क छाप। मैं दर्शकों को बता दूं मेरे बोलने का आधार क्या है। 2019 में जब पुलवामा कांड हुआ था कश्मीर में और बहुत सारे जवान शहीद हुए थे, उस समय कुछ गरीब कश्मीरी दुकानदार पटना आए थे ऊनी कपड़े बेचने, जो बिल्कुल बेगुनाह दुकानदार थे, गरीब लोग थे, अपना पेट पाल रहे थे। ये जो Manish Kashyap है, इसने जाकर उन लोगों के साथ मारपीट की, लपड़ थप्पड़ किया। तो ये विशुद्ध गुंडागर्दी है। पत्रकारिता में कि किसी भी कोर्स में ये नहीं पढ़ाया जाता है कि पत्रकार जाके मारपीट करे, तो इसलिए मैं इसको सड़क छाप गुंडा कहता हूँ। इसका एक वीडियो भी वायरल था, उसमें इसने गांधी जी के बारे में बहुत मतलब अपमानजनक बातें कही थी, हाँ, तो इसलिए जो है ये सड़क छाप गुंडा है और इसकी जो सोच है, जो इसकी सांप्रदायिक सोच है, मुस्लिम विरोधी सोच है, वो भाजपा और आरएसएस जैसे संगठनों को सूट करती है, तो उनके अनुकूल है।
एफआईआर भी हुआ था। यानी कि Manish Kashyap आरएसएस के समर्थक हैं, एजेंट हैं।
एजेंट है, समर्थक तो थोड़ा बढ़िया शब्द हो गया। हाँ, आरएसएस बीजेपी का एजेंट है। और देखिएगा, मैं अभी भविष्यवाणी कर रहा हूँ आपके चैनल पर कि भविष्य में यदि कभी ये चुनाव लड़ेगा भी, लड़ने की तो संभावना लगी रही है क्योंकि इसको नेतागिरी का कीड़ा तो बहुत पहले काट चुका है, चनपटिया से चुनाव लड़ भी चुका है, तो ये भाजपा के टिकट पर ही लड़ेगा।
जी।
जी।
जो वहां पे हजारों की संख्या में बेऊर जेल के सामने दर्शक जुटे थे, वो Manish Kashyap जिंदाबाद, Manish Kashyap जिंदाबाद, हमारा नेता कैसा हो, हमारा मुख्यमंत्री कैसा हो, मनीष भैया जैसा हो। तो क्या आपको लगता है कि Manish Kashyap आने वाले समय में मुख्यमंत्री बन सकते हैं?
देखिए, ये तो मतलब क्या हो गया, मुंगेरी लाल के हसीन सपने हो गए, है ना? मुख्यमंत्री क्या, ये तो मतलब चनपटिया में विधायक नहीं बन सका तो मुख्यमंत्री क्या बनेगा? ये तो आडवाणी वाला हाल हो जाएगा। जो आडवाणी जी हैं पिछले पचास साल से हल्ला मचाए हुए हैं कि मैं भावी प्रधानमंत्री हूँ, भावी प्रधानमंत्री हूँ, और अभी क्या दुर्गति हो रही है आप देख रहे हैं।
मनी Manish Kashyap जेल से निकलने के बाद डायरेक्ट गया के जो दशरथ मांझी माउंटेन the man है उनके घर जाते हैं और उनके बने मूर्ति को वो श्रद्धांजलि देते हैं, यानी कि है तो फूल का माला पहनाते हैं। अपने माँ से मिलने के बजाय वो दशरथ मांझी के घर पे जाते हैं, या इसका क्या कुछ राज है?
इसका राज ये है कि Manish Kashyap जो है वो शातिर आदमी है और जो उसको मतलब बुद्धि देने वाले लोग हैं वो भी शातिर लोग हैं। देखिए, दशरथ मांझी जो है वो मतलब जो थे वो मतलब एक बहुत बड़े नायक की उनकी छवि है, सिर्फ बिहार में नहीं पूरे हिंदुस्तान में छवि है।
जी। जी।
उन पर फिल्म भी बनी है द माउंटेन मैन, उनको पर्वत पुरुष कहा जाता है।
जी।
और जिस तरह से 22 सालों तक सिर्फ छेनी हथौड़े के बल पर उन्होंने पहाड़ का सीना चीर कर एक सड़क बना दी अपनी पत्नी की याद में, तो वो तो मतलब बहुत काबिले तारीफ बात है।
तो Manish Kashyap भी इस रूल को फॉलो कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, जो बिहार के भ्रष्ट अधिकारी और सिस्टम है उसको मैं उखाड़ के फेंक दूंगा और तोड़ दूंगा।
इसलिए मैंने कहा ना कि वो Manish Kashyap को पता है कि ये जो दशरथ मांझी है बिहार का एक बड़ा नायक है, तो इसलिए वो दशरथ मांझी का नाम भुनाना चाह रहा है। मतलब सीधे दशरथ मांझी तो अब गुजर गए, वो तो नीचे आके बोलेंगे ना कि Manish Kashyap कैसा आदमी था, तो वो दशरथ मांझी के नाम का राजनीतिक दुरुपयोग कर रहा है अपनी नेतागिरी को चमकाने के लिए।
सर, उन्होंने एक और बात कहा कि दशरथ मांझी को भारत रत्न नहीं मिला। हमने पिछले बार भी आवाज उठाया था, क्या दशरथ मांझी को भारत रत्न मिलना चाहिए कि नहीं?
देखिए, ऐसे देखिए तो भारत रत्न तो बहुत सारे लोगों को मिलना चाहिए, है ना। दिलचस्प बात है कि जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हैं उन्हीं को भारत रत्न नहीं मिला है, तो वो तो एक अलग बहस हो जाएगी।
जी।
दशरथ मांझी को भारत रत्न मतलब देने की बात जीतन राम मांझी भी करते रहते हैं और बहुत बार इस बहुत बार इस तरह की मांगे जो होती है वो वोट बैंक की राजनीति से भी प्रेरित होती है, क्योंकि जब जीतन राम मांझी मांग करते हैं दशरथ मांझी को भारत रत्न देने की, तो उनकी मतलब नजर कहीं ना कहीं अपने वोट बैंक पर रहती है, क्योंकि दोनों एक ही जाति से आते हैं।
सर, Manish Kashyap जेल जाने से पहले एक बात बोले थे कि अगर हम जेल गए, जेल से आए तो 180 दिन में सरकार गिरा देंगे। क्या सच में एक यूट्यूबर, सच में एक पत्रकार जो अब वो सरकार गिरा सकता है किसी मुख्यमंत्री का?
देखिए, क्या है कि ये इसको बड़बोलापन कहते हैं, है ना।
जी।
180 दिन क्या हुए, छह महीने हुए, है ना।
जी।
तो छह महीने में बिहार सरकार कैसे गिरा देगा? ये तो खुद नौ महीने जेल में काट के आया है, तो किस आधार पर कर रहा है बिहार सरकार? ये तो मतलब हो गया कि छोटे मुंह बड़ी बात, बड़बोलापन इसको कहते हैं। अब मैं कह दूं कि मैं चांद तोड़ के ले आऊंगा, तारे तोड़ के ले आऊंगा, ये कर दूंगा, तो ये सब तो मतलब एक मैं आप क्या कहूँ, मैं कह सकता हूँ कि इसकी इमेच्योरिटी है, अपरिपक्वता है, है ना। जब आप परिपक्व नहीं हुए रहते हैं तो जैसे छोटा छोटा बच्चा बोलता रहता है, उसी तरह आप भी बोल रहे हैं, आपने कहीं ना कहीं बचपना गया नहीं है। जी।
क्या Manish Kashyap सच में गुनाहगार थे कि उनको फंसाया गया है? तमाम मीडिया ऐसे थे, प्रिंट मीडिया, नेशनल मीडिया, ऐसे तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया थे जो तमिलनाडु वाला प्रकरण चाहते थे, लेकिन आखिर में Manish Kashyap पे ही एनएसओ क्यों लगा?
देखिए, उसमें एक ये भी वजह है जो लोग भूल जाते हैं कि जो बात आई थी कि Manish Kashyap ने जो वो जो शूट किया था वीडियो अपने यूट्यूब के लिए, वो जक्कनपुर के किसी मकान में शूट किया गया था।
जी। हम्म, यानी कि स्क्रिप्टेड था।
स्क्रिप्टेड था, फर्जीवाड़ा था, है ना?
हम्म।
झूठा वीडियो था और जो उसमें मज़दूर भी बताए गए थे कि तमिलनाडु के मज़दूर हैं, वो मज़दूर भी मज़दूर थे ही नहीं, वो ऐसे ही भाड़े के लोग थे, अपना चेहरे पर गमछा बाँध के अपने को तमिलनाडु का मज़दूर बता रहे थे। तो ये सब तो विशुद्ध धोखाधड़ी और 420 है। इसमें आप और 2 राज्यों के बीच आप अनावश्यक तनाव पैदा कर रहे हैं, तमिलनाडु और बिहार के संबंध बिगाड़ रहे हैं। तो ये तो मतलब कहीं से इसको जायज़ नहीं ठहराया जा सकता है।
लेकिन Manish Kashyap कल एक चैनल में बाइट देते हुए बोलते हैं कि हमको बिहार सरकार फंसा रही है, नहीं तो हम दो महीना के अंदर जेल से बाहर होते हैं।
अब ये <clears throat> भी कोर्ट ने ना उनको ज़मानत देने से इनकार कर दिया, तेजस्वी थोड़े उसके केस की सुनवाई कर रहे थे। यदि Manish Kashyap 9 महीने जेल में रहा तो इसलिए ना कि क्योंकि अदालत ने उनको उसको ज मतलब ज़मानत नहीं दी। सुनवाई तो उसकी अदालत में हो रही थी, राजद कार्यालय में तो सुनवाई हो नहीं रही थी।
बाकी
तो अदालत यदि वो 9 महीने जेल में रहा तो देश की न्यायपालिका की वजह से रहा, ना कि किसी के फँसाने और इससे। जी।
एक बात और बोल रहे थे कि 1980 की बात कहें तो 43 साल हो गया, किसी इन्फ्लुएंसर, किसी मीडिया, किसी पत्रकार, किसी यूट्यूबर पे पहली बार एनएसए लगा है।
नहीं, नहीं, ये सब तो देखिए मतलब अब मैं क्या कहूँ, छोटे मुँह बड़ी बात है। बहुत सारे खास के जब से 2014 से मतलब मोदी की सरकार आई है, तब से बहुत सारे पत्रकारों को झूठे-झूठे मामलों में फँसाया जा रहा है।
जी।
आपको याद होगा अ, सिद्दीक कप्पन केरल के पत्रकार थे, हाथरस कांड को कवर करने आए थे, उनको फँसा दिया गया। बहुत लोगों पर यूएपीए लगा है, बहुत सारे बहुत सारे जो पत्रकार में अ, मतलब ईमानदारी से बोलते हैं, मोदी के विरोध में बोलते हैं, उनको मतलब प्रताड़ित किया जाता है। जैसे रवीश कुमार सच-सच बोलते थे एनडीटीवी में, तो गौतम अडानी ने एनडीटीवी को ही खरीद लिया, रवीश कुमार को मजबूर किया गया अ, छोड़ने के लिए एनडीटीवी। तो बड़े-बड़े पत्रकार हैं जो मतलब इससे Manish Kashyap से कहीं ज़्यादा बड़े पत्रकार हैं, उनको भी प्रताड़ित किया गया है, उनको भी निशाना पर लिया गया है।
एनएसए लगा है कभी आप देखे हैं किसी इन्फ्लुएंसर या किसी पत्रकार पे?
अभी तुरंत मुझे ध्यान में नहीं आ रहा है, अभी मैं गलत क्यों कहूँ, अभी तुरंत मेरे ध्यान में नहीं आ रहा है, लेकिन एनएसए का दुरुपयोग भी बहुत जगह हुआ है। जैसे उत्तर प्रदेश में मैं दर्शकों को याद दिला दूँ, डॉक्टर कफ़ील खान थे, जो गोरखपुर अस्पताल में काम करते थे, उन पर योगी आदित्यनाथ की सरकार ने झूठे मामलों में एनएसए लगा दिया और बाद में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने फटकार लगाई और फटकार लगाने के बाद एनएसए हटाया गया और डॉक्टर कफ़ील खान जेल से छूटे।
जी बिल्कुल।
तो एनएसए का बहुत दुरुपयोग हो रहा है और डॉक्टर कफ़ील खान के साथ भी हुआ, बहुत लोग के साथ हो रहा है दुरुपयोग।
सर एक IPS होने के नाते जो Manish Kashyap पे एनएसए लगा है मथुराई कोर्ट के द्वारा और तमाम ये बारह केस था, तेरह केस, तो क्या ये केस कब तक चलते रहेगा?
अब इस IPS होने की बात नहीं है, ये तो देखना है कि कोर्ट की देखिए अ, कोर्ट पर केसों का बहुत बोझ रहता है। ये तो एक बात आप जानते हैं, किसी भी कोर्ट पर हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, उसमें लाखों केस लंबित रहता है। ऐसा नहीं कि Manish Kashyap का अकेला केस लंबित रहता है। तो होता है कि उसकी सुनवाई में तो अ, समय लगता है, तारीख पड़ती है कोर्ट में, फिर कोर्ट में भी चीज़ें छुट्टियाँ होती है, जो कहते हैं तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। तो समय तो लगता ही है और मैं फिर वही दर्शकों को बताऊँ कि Manish Kashyap को ज़मानत मिल गई है, इसका ये मतलब नहीं कि अ, वो बाइज़्ज़त बरी हो गया है। उसका जो भी मुकदमे उस पर हुए हैं, वो मुकदमे तो उस पर चलते रहेंगे और उसको तारीखों पर जाना पड़ेगा, उसकी दो मुकदमे की प्रक्रिया चलती रहेगी। जी।
सर ये लोग भी कुछ सवाल उठा रहे हैं कि Manish Kashyap को अगर कहें तो बेवजह नौ महीना जेल के अंदर रखा गया, तो Manish Kashyap क्या चाह के भी मानहानि का केस कर सकते हैं नहीं कि नहीं?
नहीं, नहीं, मानहानि किस तरह से कहेंगे? ये कहेंगे कि मैंने फर्जीवाड़ा अ, किया था इसलिए मुझे अ,
बोल रहे हैं कि सीबीआई हम बैठवाएंगे।
अब <laughs> ये फिर वही छोटे मुंह बड़ी बात हो गई, सीबीआई कैसे बैठवाएंगे, है ना? क्यों सीबीआई इनका केस लेगी? देखिए, मैं बार-बार कहता हूं कि ये सब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की बातें हैं, इस सब पर तो मुझे टिप्पणी करने में अच्छा भी नहीं लगता है। क्यों सीबीआई ये शुरू कर देगी? तब
वो तो बोल रहे हैं कि हमको किस वजह से आखिर में हमको जेल के सलाखों के पीछे रखा गया, हम सीबीआई जांच बैठवाएंगे।
बैठवाएंगे कैसे? ये आदेश दे देंगे? ये तो फिर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाली बात ना हुई। क्या क्या Manish Kashyap कोई अधिकार है कि वो सीबीआई निदेशक को आदेश दे दे? नहीं ना अधिकार है। जब तक
बाकी बाकी से जाते जाते क्या कहेंगे, जो दर्शक बोल रहे हैं कि Manish Kashyap को मुख्यमंत्री बनना चाहिए, अगर Manish Kashyap मुख्यमंत्री बनते हैं तभी बिहार का विकास और हुलिया बदलेगा।
अब मैं तो अपनी बात एक ही बात कितनी बार दोहराऊं, फिर भी दोहराता हूं कि देखिए Manish Kashyap जो है वो एक सड़क छाप गुंडा है, भाजपा का एजेंट है, आरएसएस का एजेंट है, इसकी नफरती सोच है, मुस्लिम विरोधी सोच है और मुझे कई बार लगता है कि थोड़ी सामंती सोच भी है, इसलिए आप ये भी देखेंगे कि एक जाति विशेष के लोग इसको ज़्यादा हीरो बनाने में लगे हुए हैं। तो इस सड़क छाप गुंडे का ये मुख्यमंत्री बनने का तो खैर सवाल ही नहीं है, ये तो मुखिया बनने भी लायक नहीं है। जी।
यानी कि मुख्यमंत्री बनने लायक ही नहीं है, मुखिया बनने भी लायक नहीं है।
मुखिया बनने लायक नहीं है, है ना?
अच्छा, बाकी तमाम उन लोगों के बारे में क्या कहना है जो Manish Kashyap को बोल रहे हैं कि अगला सीएम कैसा हो, मनीष भैया जैसा हो, Manish Kashyap जैसा हो।
जी।
बाकी इसी मुद्दे पे चर्चा करने के लिए अभी हमारे साथ पूर्व IPS अमिताभ दास सर थे। लेकिन आप लोगों का जो भी मन में सवाल चल रहा होगा, जहन में सवाल चल रहा होगा, मुझे उम्मीद है कि सारे सवालों का जवाब हमारे साथ बैठे सर दे दिए होंगे। अब बाकी Manish Kashyap दशरथ मांझी का जो भारत रत्न मिलने का मांग कर रहे हैं, उस पर आप लोगों का क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी तमाम दर्शकों को दिल से धन्यवाद। जय हिंद।